इन सभी कष्टों का नास हो जाएगा इस महाप्रचेंद उपाय से। यदि रामदी का दिया हुआ दंड है तो आपको लाव नहीं होगा। क्या है महाप्रचेंद उपाय। ओर नमस्षिवार, जैश्री राव, जैमात नवासनी। क्या आपके जीवन में कष्ट है, क्या कष्ट आपको बहुत ज्यादा कष्ट दे रहा है। चाहे वो कष्ट शाजिलिक हो, चाहे वो कष्ट मानसिक हो, चाहे वो कष्ट कंत्रवाधा के द्वारा हो, चाहे वो कस्ट सक्ति के द्वारा हो इन सभी कष्टों का नास हो जाएगा इस महां प्रशें उबाय से यह उबायत अपपूरतः प्रियोग और इसका लभ भी स्मर्भभि बिलता है एक हम वह देखा एक जो हम कहते हैं उसमय हैं क ्वछ तो आपको इससे थोड़ा सा लाभ होगा ये राम जी का दिया हुआ दंड है तो आपको लाभ नहीं होगा क्योंकि राम जी के दिये हुए दंड भोगना ही परता है और बाकी ये शारीरिक मानसी के आर्थिक शक्त्रुबाधा तंड बाधा की ये कराय से आपको पश्ट है तो शक्त्रच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् जैसे अलग-अलग जगा अलग-अलग अलग मसान देउता हैं और जितने भी मसान हैं तो बहुत बड़े शुभक होते हैं मसान देउता के पास जाना है उससे पूर्द आपको जाना है शुव मंदिर में वहां पे भगवान शुव का अवशेग करना है ओम नमस्षुवाय का और उसके बाद अपने सारे कश्ट को लेकर मसान देवता के पास जाना है जहां पे उनकी पिंडी हो यह जहां तो उनकी मूर्ती हो और वही बैठके आपको अपने मन की अपने जीवन की सारी विठा सारी पिलाव को कहना है और बैट के वहीं पे शिवतान्ड शोत का पास करना है एक ग्यारा बार और मसान देउता को उनका भोग दो लड्डू एक सूखा गरी का बोला और वहां पे मसान देउता को अगर शराब चड़ती है तो एक क्वाटर शराब चढ़ा दिना है ऐसा आप हर ग्यार करेंगे यकीन मानिए आपके जीवन से कष्ट खतम होने लगेंगे जिस समय मसान देउता आपके मुझ से शिवकी भक्ती सुने और आपके ऊपर क्रिपा कर दिये उसी समय से सप्रूपा किया हुआ तंद्र बाधा दूर होने लगेगी यह उनके कान में आपके माध्यम से शिवकी इस्तुती पहुझ गए और प्रसन्हों गए तो यकीन मानिए आपके जीवन के बहुत सारे कष्ट को खत्म करने में मसान देउता सक्षब है एक प्रियोग कराया दिया है और इसमें लाह हुँभी मिला है लेकिन याद रखे, कौन से मसान देउता के पास जाना है जो सिद्ध मसान है, जो शुवक्त हैं जैसे बाबा गंगा राम गोरी, मंसा राम गोरी, कनिवनाद गोरी जैसे बाबा नादू राम उगर है, राम नादू उगर है, निहाल बाबा है कनिवनाज जी हैं जो शिवत्त्त से अभर है मसान उन्हीं के पास जाना है और जाके यदि आप शिवतान्डव सोथ का पाथ करते हैं उनको भोग देकर तो अवश ही आपके जीवन से कष्ट खतम होने लगते हैं ये प्रयोग किया गया है प्रमारिक है क्युकि सोत है अपने आपने एक बहुत ही प्रचेंड शक्ति है कष्ट में शिवतान्ड mentor सोर से सीख्र फरीद होने वारा कोई और सोत है ही नहीं जब रामर कष्ट में था तो शिवतान्डव सोर की रचना करके अपने कष्टों से मूक्ति पाया था और चंग अब कली में देवता साथ आते रही हैं तो देवता के जो भख्त प्रालाव की कूर्जा में है जो नाथ हैं जो मसान हैं जो शीवत्त्त हैं ओ आपके लिए आपका कार्य करते हैं आज लिए इतना ही जैसीरा